नमस्कार दर्शिकों मैं दिप्यक खुबरे और आप देख रहे जे टीवी भारत आईए रुख करते आज के मुखे समाचा रुखियों चतरपुर जिले में दिन दहाडे 25 वर्शी युवक को मारी गोडी गटना विजावर विदानसवा की जहांपर महेश रैकवारूर मनोश पाल की एक महा पहले अग्यात कारणों के चलते कुछ विवाद हो गया था उसी विवाद को आज करीब दोपर तीन बजे महेश रैकवार अपनी दुकान के सामने की जहड़ू लगा रहा था तबी मही मौके पर मनोश पाल आया और महेश रैकवार से गंदी गंदी गालिया देने लगा और पीछे से महेश रैकवार के सीने में गोली मार कर मनोश रैकवार मौके से भाग गया पर इजनों को जानकरी लगते ही तुरन जिला स्पताल के लिए गए जहां पर इलाज के दोरान डॉक्टरों ने महेश रेकवार को मत घोशित किया पुलीस मौके पर पहुची हत्यारा तो नहीं मिल सका लेकिन पुलीस हत्यारे की पत्नी और उसके ट्रेक्टर को जब्त कर अपनी हिसालत में ले लिया हत्यारोपी मौके से फरार हो गया परिजनों का आरोप है कि हत् पुरानी रंजीश के चलते की गई है पुलीस ने म्रतक के पिता के बयान पर मनुचपाल के किराफ हत्या कम कदमा दर्शकर शवक पोस्मार्टम के लिए भेज़ दिया